नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, गुकेश वर्सेस अलीरेजा, पिछले कुछ समय में इन दोनों के बीच जो है एक खास तरह की प्रतिद्वंदिता जो है वो चल रही है। आप सभी ने अगर कैंडिडेट फॉलो किया होगा तो आपको याद होगा कि गुकेश कैंडिडेट में सातवां जो राउंड था वो छठा या सातवां राउंड मुझे याद नहीं आ रहा है, वो अलीरेजा से ही हारे थे। और उसके बाद गुकेश ने ज़बरदस्त वापसी की थी और जब नाकामुरा से ठीक पहले वाले राउंड में, मेरे ख्याल से चौदहवां राउंड था, तो उसके ठीक पहले तेरहवें राउंड में अलीरेजा को हराने के बाद ही गुकेश के जो चांसेस थे फीडे कैंडिडेट जीतने के, वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो गए थे। एक और बात कि ये दोनों खिलाड़ी, अगर आपको याद होगा कि जूनियर खिलाड़ियों में सबसे ज़्यादा किसी का नाम उभर करके सबसे ऊपर आया विश्व चैंपियन अगला कोई बनने के लिए, तो वो अलीरेजा थे। अलीरेजा एक तूफान की तरह ऊपर आए, अट्ठाईस सौ क्रॉस कर गए, दो बार वो कैंडिडेट भी खेल चुके हैं, लेकिन वो कैंडिडेट जीत नहीं पाए। जबकि गुकेश आए पीछे से, फिर एक स्ट्रॉन्ग खिलाड़ी बनते चले गए और अब वो वर्ल्ड चैंपियन भी बनने वाले हैं। तो एक खास तरह की प्रतिद्वंद्विता जो है वो लोग हमेशा से कंपेयर करते रहे हैं हर जूनियर खिलाड़ी के साथ अलीरेजा को। अलीरेजा के साथ मुकाबला हुआ, अलीरेजा इस टूर्नामेंट में शुरुआत से लीड कर रहे हैं। पहले राउंड में उन्होंने फाबियानो करुआना को हराया था, लेकिन गुकेश के साथ उनका मुकाबला देखने लायक था। तो आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ गुकेश के मुकाबले में। गुकेश सफ़ेद मोहरों से मैच खेल रहे थे और गुकेश ने ई फोर खेल करके शुरुआत करी। E four, E five, knight F three, knight C six, bishop B five, Ruy Lopez opening हुआ, नाइट एफ सिक्स, कासल, यहाँ पर knight into E four variation, D four, so knight D six, bishop C six, pawn D six, pawn into E five, knight F five और यहाँ पर क्वीन एक्सचेंज हो जाता है। मोस्टली इस टाइप के गेम में तो हमें ऐसा ही लगता है कि ये तो क्या है, जल्दी से ड्रॉ हो जाएगा, नॉर्मल थिंकिंग ये है। लेकिन ये मैच ऐसा मैच था नहीं। देखिए क्या क्या कुछ हुआ इसमें। गुकेश ने डेवलपमेंट कंटिन्यू किया, तो एंड गेम भी जहां पर अपोनेंट के पास डबल बिशप भी हो, इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या आपका डेवलपमेंट कैसा है। तो इस पोजीशन में वाइट के दो नाइट बाहर हैं, कैसल ऑलरेडी हो चुका है, रुक कभी भी गेम में आएंगे, ये बिशप कभी भी गेम में निकलने वाला है और उसका एक सेंटर पे पॉन रखा हुआ है। जबकि ब्लैक का कैसल टूट चुका है डबल बिशप होने के बाद। डबल बिशप तो है उसके पास, लेकिन अभी फिलहाल सारे पीसेस स्टार्टिंग स्क्वायर पे रखे हुए हैं। नाइट एफ फाइव पे ज़रूर है एक, लेकिन वो क्या बहुत का ज़्यादा यूजफुल है ये नज़र नहीं आ रहा। तो डेफिनेटली वाइट स्लाइट बेटर है because of development. King E eight जाते हैं यहाँ पर अलीरेजा, गुकेश खेलते हैं H three with idea G four भी खेल सकते हैं इन फ्यूचर, और इन्होंने खेला knight E seven, so now rook D one, knight गया जी सिक्स, ई फाइव के पॉन को चैलेंज करते हुए गुकेश ने बोला कोई दिक्कत नहीं, अभी तो नाइट से सपोर्टेड है। उन्होंने खेला B three, idea bishop B two, bishop E seven, bishop B two, और इसके साथ ही वाइट के सारे पीसेस गेम में आ चुके थे। और अब यहाँ पर अलीरेजा ने एच फाइव खेला। अब ये जो एच फाइव मूव है, एक तरह से आप कह सकते हो कि जी फोर को आप डिस्करेज भी कर रहे हो कि भाई कभी आप आओगे तो हम एक्सचेंज करेंगे और मेरा रुक यहीं रखे रखे गेम में आ जाएगा।
गुकेश यहाँ पर अपने रुक को रीअरेंज करते हैं और ई वन पे ले जाते हैं और डी वन पे अपने दूसरे रुक के लिए जगह बनाते हैं। अलीरेजा एच फोर करके क्लियर कर देते हैं कि अभी यहाँ से जी फोर वाला ऐसा कुछ अटैक तो आने नहीं वाला है, बट यस उन्होंने अपना एक पॉन यहाँ पे फिक्स कर दिया। ओके, नाइट गुकेश खेलते हैं E four, king F eight, rook A D one, और यहाँ तक गुकेश जो है वो स्लाइट बेटर ऑलरेडी है क्योंकि पीसेस अच्छा खेल रहे हैं। ओके, अलीरेजा खेलते हैं रुक बी एट। अब वो मोमेंट आता है कि भाई हम अच्छे तो हैं, आ, मतलब हमारा डेवलपमेंट भी अच्छा है, सब कुछ ठीक है, आ, लेकिन ब्लैक का हम बिगाड़े हैं क्या, क्योंकि उसका पॉन स्ट्रक्चर ठीक ठाक है और ऐसा कोई सीरियस डैमेज नहीं है ब्लैक के स्ट्रक्चर में, ऐसी कोई सीरियस वीकनेस नहीं है कहीं पे। तो अगर आप बेटर हैं और आपके पीस अच्छा खेल रहे हैं तो आपको कुछ ना कुछ तो अलग हट के निकालना होगा, और वही गुकेश ने इसके बाद लगातार किया, काफ़ी अच्छी चालें खेली। सबसे पहले आता है नाइट एफ सिक्स। अब नाइट एफ सिक्स का आइडिया ये है कि आप पॉन से अगर एफ सिक्स मारने जाएंगे तो आफ्टर ई एफ सिक्स ये पोजीशन आपके लिए लूजिंग है, कारण ये बिशप मर रहा है आपका। आप सोचो चलो बिशप डी सिक्स से यहाँ पे बचा लेते हैं, तो यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत चाल जो है वो आने वाली है थी, वो है बिशप ए थ्री। अब हो क्या रहा है, मतलब देखने में तो देखे कि भाई वाइट ब्लैक तो पीस अप है, लेकिन अभी नेक्स्ट मूव में यहाँ पर आप देखिए बिशप इंटू डी सिक्स आने वाला है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बोलूँ कि चलिए ठीक है, हम कुछ नहीं, हमने बी सिक्स खेल दिया यहाँ पे, तो क्या हो रहा है एक्चुअली में, तो यहाँ पर रुक इंटू डी सिक्स जैसा थ्रेट आ रहा है, पॉन इंटू डी सिक्स और फिर बिशप डी सिक्स और आपका रुक मर रहा है। तो प्रॉब्लम ये है कि अभी रुक इंटू डी सिक्स का थ्रेट है, किंग को आप कहीं सोचें कि चलिए मैं लेफ्ट राइट, आप यहाँ किंग को हो नहीं सकते क्योंकि मेट की संभावना यहाँ पे, मान लीजिए कि आप सोचें कि चलिए बी सिक्स नहीं खेलते हैं और मैं किंग बी एट वगैरह जी एट मतलब यहाँ कहीं चले जाएँ हम, तो आप देखिए यहाँ पे रुक ई एट चेक आएगा, और अगर आप नाइट एफ एट जाते हैं तो still rook into D six और फिर वही आपको प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर डेवलपमेंट की वजह से गुकेश का कमाल का सेक्रीफाइस था ये नाइट एफ सिक्स, काफ़ी डीप था। इन्होंने नाइट एफ फोर खेला, एक्सेप्ट नहीं किया, तो गुकेश खेलते हैं knight D seven, bishop D seven, rook D seven, अभी सी सेवन का पॉन मर रहा है, किंग एट खेला, सी सेवन मारने जाएंगे तो रुक ट्रैप हो जाएगा, तो रुक डी वन यहाँ पे गुकेश वापस आ गए। यहाँ पर अलीरेजा ने सी फाइव खेला। अब गुकेश खेलते हैं नाइट डी टू और नाइट को रीरूट करके आगे की तरफ लेके जाते हैं, ई फोर सी फोर के स्क्वायर उनके पास थे। King D seven, so knight C four check, king आ गया ई सिक्स। ये अलीरेजा का काफ़ी इंटरेस्टिंग मूव था, ये मानना पड़ेगा कि किंग को ऐसे बाहर लेके आना डिस्कवर चेक में से, ये बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि अलीरेजा अगर यहाँ नहीं करते कुछ और, वो कुछ और गलत खेलते मान लीजिए इस पोजीशन पे, तो दिक्कत उनको हो सकती थी। उन्होंने किंग डी सेवन खेला और रुक यहाँ पे आ गया, क्योंकि अब यहाँ पे देखने वाली बात है कि देखने में लगे तो लाइट कलर का ना तो कोई बिशप है जो इसको चेक देगा, ना नाइट चेक दे रहा है और कोई चेक आ नहीं रहा है, लेकिन उन्होंने गुकेश की एक चाल नहीं देखी थी। क्या कमाल की चाल खेली गुकेश ने। इंजन को भूल जाइए, इंजन क्या एवोल्यूशन देता है, रुक डी सिक्स, और ये Rook Sacrifice किया उन्होंने बेहतरीन। आ, और आप देखिए कि यहाँ पे आप भाग नहीं सकते हैं। आप सोचे कि चलिए मैं भाग जाऊं, तो आप देखिए नाइट ई थ्री जैसे मूव्स आएंगे, किंग जी फाइव और उसके बाद रुक डी सेवन और वाइट बहुत विनिंग पोजीशन पे आ जाएगा। तो उन्होंने खेला C into D six, E into D six discovered check के साथ। किंग आता है यहाँ पर D five, so rook E five check, king C six, rook into E seven. तो एक्सचेंज सेक्रीफाइस कर दिया यहाँ पर गुकेश ने। गुकेश के पास इस करंट पोजीशन में सात पॉन थे और यहाँ पर सिक्स छः पॉन थे ब्लैक के पास, सिर्फ एक ही पॉन अप थे। लेकिन इसके बाद लगातार जो है उनको पॉन मिलते चले गए। जैसे रुक इंटू जी सेवन आया, उन्होंने रुक एच जी एट खेला तो rook C seven check, king E five और पहले किंग एफ वन हट गए यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर आप इस तरह की चालें अगर आप सोचे चलने के लिए कि चलिए मैं नाइट इंटू मार देता हूँ जी टू, तो यहाँ पर बिशप इंटू एफ सिक्स के बाद पोजीशन काफ़ी अच्छा है। एक्चुअली में कुछ हो नहीं रहा है वाइट का, वाइट का पोजीशन अच्छा है। तो खैर उन्होंने खेला बी फाइव, तो यहाँ पे आया नाइट से चेक, किंग इंटू आता है डी सिक्स, तो नाउ रुक एच सेवन, रुक से एफ सिक्स के पॉन को बचाया, सो रुक इंटू एच फोर। और यहाँ पर पोजीशन आप देखिए तीन तीन छः पॉन और दो पॉन यहाँ पर अप हैं और एक्सचेंज डाउन है यहाँ पर Gukesh. Okay, knight D five, ये नाइट एक्सचेंज करते हैं अलीरेजा। अच्छा, इंजन बता रहा है कि थोड़ा बेटर है वाइट, लेकिन ये अप्रॉक्सीमेट ये पोजीशन इक्वल होती है। लेकिन इसके बाद आने वाली कुछ चैलेंज होती है बहुत इंटरेस्टिंग थी। सी फोर, तो एक तो अब गुकेश ने क्या किया कि इनके तीनों पॉन अलग अलग कर दिए, ठीक है, तो एक तो वीकनेस बन चुकी है। गुकेश के दो पॉन यहाँ कनेक्टेड हैं, तीन पॉन यहाँ कनेक्टेड है। ओके, इन्होंने किया F five, H four, Gukesh बढ़ना शुरू करते हैं, रुक जी फोर, तो उन्होंने और आगे बढ़ दिया एच फाइव, क्योंकि अगर आप यहाँ पे सोचें कि मैं एक्सचेंज कर लें अगर आप, तो टेक टेक टेक, और उसके बाद एक्चुअली में पॉन रुकने नहीं वाला है, इसको रोकना ही पॉसिबल नहीं है। आप मैक्सिमम जो है रुक ये खेलेंगे and anyway bishop G seven और फिर एच सेवन आ रहा है। तो यहाँ पर उन्होंने खेला एफ फोर, तो गुकेश ने खेला H six, rook H four, G three खेला। यहाँ पे शायद रुक इंटू सी फाइव एक बहुत ही एक इंटरेस्टिंग था गुकेश के लिए। उन्होंने पता नहीं क्या चला उनके दिमाग में, कहीं ड्रॉ ना हो जाए, तो अदरवाइज़ ये पोजीशन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और विनिंग हो सकता था गुकेश के लिए। बट जी थ्री उनके दिमाग में शायद रहा होगा कि वो ड्रॉ हो सकता है, बिशप जी सेवन। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये बिल्कुल विनिंग पोजीशन गुकेश की आ गई। अब एक मोमेंट आता है यहाँ पे, आ, मैं आप दो तीन चालें बोल देता हूँ पहले कि यहाँ पर इन्होंने किया जब G three, so rook H two, bishop G seven, rook F seven, pawn into F four, rook F five, so king E two, A six, rook A four, rook H three, और यहाँ पर गुकेश ने खेला एफ थ्री। अब ये आते हैं रुक एच वन, इनके पास एक ही होप है कि पीछे से कुछ चेक वेक देके पोजीशन को संभाला जाए। किंग ई थ्री, यहाँ पे कुछ रिपीटेशन होते हैं, rook E one, king F two, rook H one, rook E four, king D six, king E three, वापस rook E one check, so king D two जाते हैं, and then rook A four वापस जाता है रुक एच वन के बाद। अब ये वो पोजीशन थी जब किंग डी फाइव ये आए तो यहाँ पर गुकेश के पास बहुत ज़्यादा टाइम शायद बचा नहीं था, उन्होंने ना यहाँ पर रुक इंटू ए सिक्स मारा और इसके बाद ही वाइट की ब्लैक की वापसी हो गई और पोजीशन जो है इक्वल हो गई। यहाँ पे एक्चुअली में बहुत एक इंटरेस्टिंग था। और देखिए चाहे आप कितने बड़े खिलाड़ी हों, आप कभी-कभी एक साइड ऑफ द पार्ट जो है वो इसलिए नहीं सोचते कि आपके पास घड़ी में टाइम नहीं है और आप लॉजिकली अवॉइड कर देते हैं कि यार ये ठीक नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे हो क्या रहा था, यहाँ पे गुड मूव क्या था, विनिंग जो था वो बहुत ही इंटरेस्टिंग था। रुक ई वन के बाद rook F two, rook H one, ये पहले भी हुआ है। यहाँ पे जाना है rook G three, rook G one check और किंग एच फोर। आप बताओ, आप ऐसा कौन सोचता है कि आप राजा को जो है इस तरह की पोजीशन में ले जाओ जहाँ पे मेट होने का खतरा हो, बट एक्चुअली में मेट हो नहीं रही थी और यही विनिंग वेरिएशन है, क्योंकि अब थ्रेट है एच सेवन और अगली चाल में अगर आप चेक देंगे तो किंग एच फोर, मतलब फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पर आप कोई चाल चल दीजिए, जैसे कि आप खेल दीजिए रुक एफ सेवन, तो यहाँ पर एफ फाइव आ जाएगा, अभी एफ सिक्स आ रहा है तो आपको मारना पड़ेगा एंड देन एच सेवन, तो अभी आपको फोर्स मूव है चेक देना and then king G four के बाद आपका रुक मर जाएगा। तो ये, ये थ्रेट था और एक्चुअली में ये पोजीशन विनिंग थी, लेकिन कोई नहीं सोचता है इस तरीके से। बहुत ही डेंजरस कैलकुलेशन। हाँ ये कर भी सकते हैं कैलकुलेशन, गुकेश अलीरेजा लोग कर सकते हैं, बट टाइम होना चाहिए फिर घड़ी में उतना। अगर, अगर अच्छा खासा टाइम है तो बिल्कुल ये कैलकुलेशन होगा, लेकिन कम टाइम होगा बहुत तो फिर ऐसे नहीं सोचेगा कोई, उस, उस दिशा में सोचने के लिए आगे नहीं जाएगा। और वही हुआ, फिर गुकेश ने जब ये ए सिक्स वाला पॉन मारा, फिर इन्होंने rook A six, rook F four, king E three, rook F seven, rook G six आया, बट तब तक पोजीशन संभल गई थी रुक एच थ्री, क्योंकि पॉन आगे नहीं बढ़ रहा था। पॉन ज़्यादा थे लेकिन एक्स्ट्रा पॉन होने के बाद भी पॉन आगे नहीं बढ़ रहा था। और कुछ चालों बाद ही जो है यहाँ पर एक रुक एक्सचेंज हो गया और फिर गुकेश के पास बिशप था, चार पॉन थे हालांकि, लेकिन वो पोजीशन ऐसा हो गया कि वो पॉन नहीं बच रहे थे। यहाँ पे भी वो होल्ड कर सकते थे, बट प्रॉब्लम ये है कि आप ऐसा ए फोर वगैरह भी खेलो तो रुक बी टू आ रहा है और ये पॉन जब भी आप आगे बढ़ोगे तो वो किंग जो है वो उसको होल्ड कर लेगा, उसको संभाल लेगा। एक्चुअली पहले तो इवन चेक आ जाएगा, तो इसीलिए ये गेम जो है वो धीरे धीरे जो है पॉन मरते चले गए गुकेश के, और लास्ट में दो पॉन थे गुकेश के पास, लेकिन यहाँ पर अलीरेजा ने rook into A four sacrifice मार दिया और गुकेश के पास आ, मतलब कुछ बचा ही नहीं, दोनों के पास सिर्फ राजा बचे लास्ट में। पर बहुत ही शानदार गेम था और मेरे हिसाब से एक मौका बन रहा था, लेकिन थोड़ा सा टफ था वो वेरिएशन निकालना, आपके पास जब टाइम कम हो काफ़ी टफ था एक्चुअली में। बट एनीवे काफ़ी शानदार गेम हुआ। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, सीखने के लिए कुछ मिलेगा। सीखने के लिए सबसे अच्छी बात यह है, फाइट करते रहिए, सीखिए इन खिलाड़ियों से कि वो हारी हुई पोजीशन पे भी हार नहीं मानते, पूरी ताकत से लड़ते रहते हैं और अपना बेस्ट जो है वो खोजते रहते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh जैन, जय हिंद दोस्तों।